आज हम देखेंगे संख्याओं के मानक रूप से संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण। एक हाथी की एक दिन की खुराक 3 लाख ग्राम है, तो हाथी की एक साल की खुराक मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे व्यक्त की जाएगी? यहाँ हमें हाथी की एक साल की खुराक को मानक रूप में लिखना है। संख्या का मानक रूप m गुणा 10 के ऊपर घात p के रूप में लिखा जाता है, जहां m 1.0 या उससे अधिक लेकिन 10 से छोटी संख्या है और संख्या p एक पूर्णांक यानी इंटीजर होती है। हाथी की एक दिन की खुराक 3 लाख ग्राम है। हमें ज्ञात है कि एक साल में 365 दिन होते हैं, इसलिए हम 365 और 3 लाख ग्राम का गुणा करेंगे। इस तरह से हाथी की एक साल की खुराक बराबर 365 गुणा 3 लाख ग्राम है। हम 3 लाख को घातांकीय रूप यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म में 3 गुणा 10 के ऊपर घात 5 लिख सकते हैं। इस तरह से हाथी की एक साल की खुराक बराबर 365 गुणा 3 गुणा 10 के ऊपर घात 5 ग्राम बराबर 1095 गुणा 10 के ऊपर घात 5 ग्राम। हमें संख्या को मानक रूप में लिखना है, इसलिए हम 1095 के सबसे दाईं ओर दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट दर्शाकर इसे 3 स्थान बाईं तरफ सरकाएंगे। चूंकि हमने दशमलव बिंदु को 3 स्थान बाईं ओर सरकाया है, इसलिए संख्या का मान समान रखने के लिए हम 10 के ऊपर घात 3 से गुणा करेंगे। इसलिए हाथी की एक साल की खुराक बराबर 1.095 गुणा 10 के ऊपर घात 3 गुणा 10 के ऊपर घात 5 ग्राम है। क्या आप बता सकते हैं इसे और सरल रूप में लिखने के लिए हम घातांक यानी एक्सपोनेंट के कौन से नियम का प्रयोग कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, हम प्रयोग करेंगे a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n इस नियम का। इसकी सहायता से हम लिख सकते हैं 10 के ऊपर घात 3 गुणा 10 के ऊपर घात 5 बराबर 10 के ऊपर घात 3 धन 5 बराबर 10 के ऊपर घात 8। इसके उपयोग से हम कह सकते हैं कि हाथी की एक साल की खुराक बराबर 1.095 गुणा 10 के ऊपर घात 8 ग्राम है। इसकी तुलना m गुणा 10 के ऊपर घात p से करने पर हमें ज्ञात होता है कि यहाँ m का मान 1.095 है, जो कि 1.0 से बड़ा लेकिन 10.0 से छोटा है। इसी तरह p का मान 8 है, जो कि एक पूर्णांक है। इस प्रकार हमने हाथी की एक साल की खुराक बताकर इसे मानक रूप में व्यक्त कर लिया है।
अगला उदाहरण, एक प्रोटॉन का द्रव्यमान यानी मास 1.672623 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 27 किलोग्राम है तथा एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम है। दोनों के द्रव्यमानों की तुलना कीजिए। हम तुलना अलग अलग प्रकार से कर सकते हैं। हम दोनों में अधिक द्रव्यमान किसका है यह ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरह हम यह भी ज्ञात कर सकते हैं कि एक का द्रव्यमान दूसरे के कितने गुना है। चलिए पहला तरीका देखें। दो घातांकीय संख्याओं में बड़ी या छोटी संख्या कौन सी है यह ज्ञात करने के लिए हम इकाइयों और घातों को समान करते हैं। यह दोनों की इकाइयां समान हैं, लेकिन 1.672623 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 27 किलोग्राम इस संख्या की घात ऋण 27 है, जबकि 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम इस संख्या की घात ऋण 31 है। घात समान करने के लिए हम या तो दोनों की घात ऋण 27 करेंगे या दोनों की घात ऋण 31 करेंगे। चलिए दोनों की घात ऋण 31 करें। क्या आप बता सकते हैं 1.672623 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 27 किलोग्राम इस संख्या में घात ऋण 31 करने के लिए हमें क्या करना होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हमें दशमलव बिंदु को 4 स्थान दाईं ओर सरकाना होगा और संख्या के मान में परिवर्तन ना हो इसलिए घात को कम करना होगा। यहाँ ऋण 27 एक ऋणात्मक पूर्णांक है, इसलिए हम ऋण 27 में से 4 घटाएंगे, जिससे हमें घात प्राप्त होगी ऋण 31। अब प्रोटॉन का द्रव्यमान 16,726.23 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम है और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम है। चूंकि घात और इकाइयां समान है, इसलिए हम इनकी तुलना कर सकते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि 16,726.23 9.109390 से बड़ी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि 16,726.23 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम से बड़ी है, यानी कि प्रोटॉन का द्रव्यमान 1.672623 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 27 किलोग्राम इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम से बड़ा है।
अब चलिए इनके गुणा के रूप में तुलना करें। इसके लिए हम एक द्रव्यमान को दूसरे के द्रव्यमान से भाग देंगे। प्रोटॉन का द्रव्यमान विभाजित इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान बराबर 1.672623 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 27 किलोग्राम विभाजित 9.109390 गुणा 10 के ऊपर घात ऋण 31 किलोग्राम। इस विभाजन को स्वयं करने का प्रयास कीजिए। इसके लिए आप कैलकुलेटर का प्रयोग कर सकते हैं। इस विभाजन का परिणाम हमें प्राप्त होगा लगभग 1836.15। इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्रोटॉन का द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान से लगभग 1836.15 गुना बड़ा है। अब आप स्वयं ज्ञात कीजिए इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन के कितने गुना है। तो आज हमने देखे संख्याओं के मानक रूप से संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण। अगले वीडियो में हम इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।